गुड मॉर्निंग बच्चों, रसायन की पाठशाला में सभी छात्रों का हार्दिक अभिनंदन है। बच्चों, आज मैं आपके समक्ष रसायन विज्ञान की मूल अवधारणाओं के संबंध में कुछ तथ्य प्रस्तुत कर रहा हूं। आशा है आप सभी उन तथ्यों को भली भांति देखकर समझने का प्रयास करेंगे। प्रारंभ में अठारहवीं शताब्दी में रसायन विज्ञान में पदार्थ को मुख्यतः दो भागों में विभाजित किया जाता था। पदार्थ में दो भाग होते थे, शुद्ध पदार्थ एवं अशुद्ध पदार्थ। शुद्ध पदार्थ एवं अशुद्ध पदार्थ। जो शुद्ध पदार्थ था वह मुख्यतः तत्व व यौगिक में विभाजित था एवं अशुद्ध पदार्थ को हम मिश्रण के रूप में व्यक्त करते थे। अर्थात पदार्थ मुख्यतः शुद्ध पदार्थ व अशुद्ध पदार्थ के रूप में विभक्त था। शुद्ध पदार्थ तत्व व यौगिक एवं अशुद्ध पदार्थ मिश्रण कहलाता था। तत्व पदार्थ की वह अवस्था थी जिसमें एक ही प्रकार के कण विद्यमान होते थे। जैसे एक पात्र में यदि कार्बन रखा हुआ है तो ये तत्व है। तत्व वह पदार्थ था जो शुद्ध था, समांग था और उसमें एक ही प्रकार के कण उपस्थित थे। इसी प्रकार यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों के परमाणुओं से मिलकर बनने वाला शुद्ध और समांग पदार्थ था। इसमें भी एक ही प्रकार के कण विद्यमान होते थे। मिश्रण मुख्यतः दो भागों में विभाजित था, समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण। समांगी मिश्रण वह मिश्रण था जिनके प्रत्येक अवयव का संगठन एक समान था, अर्थात इसको कहीं से भी हम प्राप्त करेंगे सभी जगह एक ही प्रकार के अवयव थे। जैसे कि यदि हम दूध में पानी मिला दें तो एक समांगी मिश्रण बन जाएगा। विषमांगी मिश्रण अलग अलग भागों का संगठन अलग अलग था, अर्थात यदि हम पानी में रेत मिला दें तो पानी और रेत का मिश्रण विषमांगी मिश्रण होगा, क्योंकि ऊपरी भाग में जल होगा, निचले भाग में रेत के कण होंगे। बच्चों, अठारहवीं शताब्दी तक तत्वों को उपरोक्त वर्गीकरण में सबसे ज्यादा क्रांति, सबसे ज्यादा भूमिका डाल्टन ने निभाई। डाल्टन ने सन अठारह सौ सत्तानवे में पदार्थ में उपस्थित तत्व में उपस्थित परमाणुओं के संबंध में एक अवधारणा प्रस्तुत करती। यह अवधारणा पदार्थ से संबंधित सबसे व्यापक अवधारणा थी। जब इस अवधारणा को डाल्टन ने दिया, उस समय तत्वों के गुणों के मूल अवधारणाओं के वर्गीकरण में बहुत बड़ी क्रांति आ गई। उन्होंने कहा कि जो पदार्थ होता है उसका सबसे छोटा कण परमाणु होता है और परमाणु को अंग्रेजी में एटम बोलते हैं। आ का मतलब होता है can not और टम का मतलब होता है कट, अर्थात पदार्थ का वह सूक्ष्मतम भाग जिसको और अधिक विभाजित नहीं किया जा सकता था, उस भाग को डाल्टन ने परमाणु कह दिया। डाल्टन ने परमाणु के संबंध में बहुत से तथ्य दिए। उन तथ्यों को हम सामूहिक रूप से <clears throat> डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के रूप में व्यक्त करते हैं। डाल्टन के अनुसार प्रत्येक पदार्थ अनेक छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है। पदार्थ के यह छोटे छोटे कण परमाणु कहलाते हैं, जो कि सूक्ष्मतम होते हैं और अविभाज्य होते हैं। अर्थात पदार्थ का सूक्ष्मतम अविभाज्य कण हमें परमाणु कहना पड़ेगा। दूसरी बात उन्होंने बताया, यदि एक ही तत्व है, उस एक ही तत्व के सभी परमाणु अपने द्रव्यमानों में एवं अन्य भौतिक व रासायनिक गुणों में एक समान होंगे। जैसे यदि हम उस समय जो कार्बन था, कार्बन का प्रत्येक परमाणु के गुण एक समान थे, लेकिन इस कार्बन के गुण नाइट्रोजन से भिन्न थे। अर्थात प्रत्येक तत्व के सभी परमाणुओं के गुण जैसे द्रव्यमान, रासायनिक गुण आदि गुणों में समानताएं पाई जाती थी, लेकिन उनके गुण दूसरे तत्व के परमाणुओं से भिन्न होते थे। डाल्टन के अनुसार परमाणु सदैव छोटी छोटी पूर्णांक संख्याओं के सरल अनुपात में संयोग करता था उसके संयोग से जो नया पदार्थ बनता था उस नए पदार्थ को हम अणु कहते हैं। जैसे कि हाइड्रोजन व ऑक्सीजन यदि दो अनुपात एक के अनुपात में संयोग करते हैं तो एच टू ओ बनता है। अर्थात परमाणु छोटी छोटी संख्याओं के अनुपात में संयोग करके अणु बनाते थे। उनके अनुसार परमाणु को ना तो उत्पन्न किया जा सकता था ना ही नष्ट, अर्थात पदार्थ अविनाशी था। द्रव्य की अविनाशिता नियम में इस बात की पुष्टि भी होती है। बच्चों, पुनः बताना चाहता हूं, डाल्टन ने परमाणु के संबंध में कौन कौन सी अवधारणाएं दी। प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म अविभाज्य कणों से मिलकर बना होता है। पदार्थ के वह गण परमाणु कहलाते हैं। एक ही तत्व के सभी परमाणुओं के गुण जैसे द्रव्यमान आदि एक समान होते हैं, लेकिन दूसरे तत्वों से यह गुण भिन्न होते हैं। परमाणु सदैव छोटी छोटी संख्याओं के अनुपात में संयोग करते हैं और अणु बनाते हैं। परमाणु को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। बच्चों, उन्नीसवीं शताब्दी के अंत तक, अर्थात अठारहवीं शताब्दी से लेके उन्नीसवीं शताब्दी तक डाल्टन का जो परमाणु सिद्धांत था लगभग वही सर्वमान्य था और हमें परमाणु के बारे में जो तथ्य डाल्टन ने बताए थे उन्हीं तथ्यों के आधार पर परमाणु की संरचनाएं आदि ज्ञात हो रही थी। मगर अठारहवीं शताब्दी के अंत तक आते आते हमें परमाणु के संबंध में बहुत सी नई अवधारणाएं मिल गई थी। इस समय रदरफोर्ड, थॉम्सन एवं चेडविक के सामूहिक प्रयासों से हमें परमाणु के संबंध में कई नए तथ्यों की जानकारी मिल गई थी। वो तथ्य क्या थे एवं डाल्टन के सिद्धांत में क्या दोष थे? डाल्टन के अनुसार परमाणु पदार्थ का सूक्ष्मतम कण परमाणु नहीं है। डाल्टन ने कहा था कि पदार्थ का सबसे छोटा कण परमाणु होता है, लेकिन आधुनिक अवधारणाओं में हमें यह ज्ञात हो गया कि पदार्थ का सबसे छोटा कण परमाणु नहीं होता है।
पदार्थ मुख्यतः तीन मूल कणों से मिलकर बना होता है, जिन्हें हम इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन व न्यूट्रॉन नाम देते हैं। अर्थात डाल्टन की जो पहली अवधारणा थी कि परमाणु पदार्थ का सबसे छोटा कण है, वो अवधारणा अब गलत साबित हो गई थी। पदार्थ का सबसे छोटा कण इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है। पर एक बात उसमें थी कि परमाणु किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाला पदार्थ का सबसे छोटा कण अब भी है। उन्होंने कहा था एक ही तत्व के परमाणुओं के गुण, एक ही तत्व के परमाणुओं के गुण समान होते हैं, समान नहीं भी हो सकते। डाल्टन के अनुसार एक ही तत्व के सभी परमाणुओं के गुण एक समान थे, लेकिन आधुनिक अवधारणाओं में एक ही तत्व के परमाणुओं के गुण समान नहीं भी हो सकते हैं। जैसे कि एक तत्व कार्बन है, उसका परमाणु भार बारह है। एक तत्व कार्बन और मिला जिसका परमाणु भार चौदह मिला। आप देख सकते हैं इन दोनों के परमाणु भारों में अंतर आ गया है। अर्थात एक ही तत्व के वे परमाणु जिसके द्रव्यमान कैसे हैं, इनके द्रव्यमान भिन्न हैं। एक ही तत्व के ये वे परमाणु हैं, इनके द्रव्यमान भिन्न हैं। एक ही तत्व के ऐसे परमाणु समस्थानिक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं भाई? एक ही तत्व के वे परमाणु जिनके द्रव्यमान अलग अलग होते हैं उन्हें हम समस्थानिक कहते हैं। डाल्टन ने तीसरी बात कही थी, <clears throat> भिन्न तत्वों के परमाणु, भिन्न तत्वों के परमाणु के गुण समान भी हो सकते हैं। डाल्टन के अनुसार <clears throat> विभिन्न तत्व, अलग अलग तत्वों के परमाणुओं के गुण भिन्न भिन्न होते हैं। यह अवधारणा भी गलत साबित हुई। कुछ तत्व ऐसे भी होते हैं जैसे कार्बन का परमाणु भार चौदह, एक तत्व नाइट्रोजन आया उसका परमाणु भार चौदह। हम देख सकते हैं दोनों के परमाणु भार एक समान है। भिन्न तत्वों के ऐसे परमाणु जिनके द्रव्यमान समान है, यह परमाणु समभारिक कहलाते हैं। डाल्टन के अगले परमाणु की व्याख्या में उन्होंने कहा था कि परमाणु छोटी छोटी संख्याओं के सरल अनुपात में संयोग करता है, अणु बनाता है, मगर अभी वर्तमान में स्टार्च, प्रोटीन्स आदि आदि कुछ अणु इस प्रकार भी हैं जिनमें परमाणु की संख्याएं ज्ञात नहीं है, प्रॉपर संख्याएं ज्ञात नहीं है। डाल्टन का वह सिद्धांत भी अमान्य साबित हुआ। डाल्टन के अनुसार पदार्थ को ना उत्पन्न कर सकते थे, ना ही हम पदार्थ को नष्ट कर सकते थे, परंतु आधुनिक अवधारणाओं में नाभिकीय अभिक्रियाओं द्वारा पदार्थ को नष्ट किया जा सकता है, पदार्थ को ऊर्जा में परिवर्तित कर सकते हैं और नए पदार्थों का निर्माण भी हम कर सकते हैं। <clears throat> तो डाल्टन सिद्धांत की अवधारणा से में जो दोष आए हैं <clears throat> उन दोषों में हमें तीन मुख्यतः बातें मिली हैं। पहली, परमाणु अब विभाज्य है। परमाणु मुख्यतः इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बना है। परमाणु में एक समस्थानिक पद की व्याख्या हुई है और परमाणु में एक समभारिक टर्म की व्याख्या भी की गई है। समस्थानिक क्या होते हैं भाई? समस्थानिक एक ही तत्व के वे परमाणु जिनके परमाणु भार एक समान होते हैं। समस्थानिक क्या है? एक ही तत्व के वे परमाणु जिनके परमाणु भार समान होते हैं। जैसे हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक H one, H two और एच थ्री पाए जाते हैं। इसी प्रकार समभारिक क्या हो गया था? विभिन्न तत्वों के वे परमाणु जिनके परमाणु भार एक समान होते हैं, जैसे कार्बन चौदह व नाइट्रोजन चौदह समभारिक हैं। डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के दोषों में हमें तीन बातें स्पष्ट रूप से ज्ञात हो गई थी कि परमाणु तीन मूल कणों से मिलकर बना है, परमाणु में के एक ही परमाणु के गुण भिन्न हो सकते हैं और भिन्न भिन्न परमाणु के गुण एक समान हो सकते हैं। बच्चों, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन व न्यूट्रॉन के खोजकर्ताओं पर भी बहुत प्रश्न आते हैं। तो चूंकि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की खोज का ये जो टॉपिक था, अभी आपके उत्तर प्रदेश बोर्ड परीक्षाओं के तीस प्रतिशत सिलेबस रिड्यूस करने के कारण अभी हटा दिया गया है। फिर भी खोजकर्ताओं के नाम याद रखना है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन खोजकर्ताओं के नाम के लिए आपको एक शब्द ईंट पर नाच, ये शब्द याद रखना है। ई का मतलब इलेक्ट्रॉन, खोजकर्ता टॉमसन, पा का मतलब प्रोटॉन, खोजकर्ता रदरफोर्ड, और नाच का ना का मतलब न्यूट्रॉन और खोजकर्ता चैडविक। ईंट इलेक्ट्रॉन, खोजकर्ता टॉमसन, पर प्रोटॉन खोजकर्ता रदरफोर्ड, नाच न्यूट्रॉन खोजकर्ता चैडविक। इस ट्रिक से आप इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के खोजकर्ताओं के नाम ज्ञात कर सकते हैं। अब हम यह जान चुके थे कि पदार्थ मुख्यतः तीन मूल अवयवी कणों इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन से बना होता है। पदार्थ का सबसे छोटा कण जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है वह परमाणु था। तो परमाणु के बारे में और हम क्या क्या जान सकते थे, इस बात को हमें आगे से पढ़ना है। पहले हम परमाणु का द्रव्यमान नापते हैं।
बच्चों, सामान्यतः दैनिक जीवन में किसी भी वस्तु का द्रव्यमान मापने के लिए हमें उसकी वेट की आवश्यकता पड़ती है, एक मानक इकाई की आवश्यकता पड़ती है जिससे हम उस वस्तु का द्रव्यमान माप सकते हैं। तो कार्बन जिसका परमाणु भार बारह था, इसका एक बटा एक बटे बारहवां भाग, कार्बन जिसका परमाणु भार बारह था, इसके एक बटे बारहवें भाग को एक एटॉमिक मास यूनिट, यानी कि कार्बन के परमाणु भार के कार्बन के एक बटे बारहवें भाग को एक एटॉमिक मास यूनिट माना गया। इससे सभी परमाणुओं के एटॉमिक मास की तुलना की गई। जो भी परमाणु इसके एटॉमिक मास से जितने गुना भारी था वह उसका परमाणु द्रव्यमान या परमाणु भार हो गया। जैसे कि हाइड्रोजन का परमाणु सी ट्वेल्व के एक बटे बारहवें भाग से एक गुना भारी था। हाइड्रोजन का परमाणु सी ट्वेल्व के एक बटे बारहवें भाग से एक गुना भारी था, तो H का परमाणु द्रव्यमान बराबर एक ए एम यू। ये अप्रॉक्स वैल्यू है, वैसे इसकी सही value one point zero zero eight A M U आती है, लेकिन अभी हम अप्रॉक्स वैल्यू लेंगे, लगभग वैल्यू लेंगे जो नियर अबाउट होल नंबर में है। <clears throat> तो हाइड्रोजन, इसी प्रकार नाइट्रोजन का एक परमाणु सी ट्वेल्व के एक बटे बारहवें भाग से चौदह गुना, कितने गुना भारी था भाई? चौदह गुना भारी था। अतः इसका परमाणु भार चौदह ए एम यू हो गया, चौदह ए एम यू हो गया। मैं पुनः बता रहा हूं, मैं नियरेस्ट होल नंबर में ले रहा हूं, इनके मास कुछ पॉइंट में भी आते हैं। <clears throat> तो परमाणु द्रव्यमान को नापने के लिए यूनिट क्या ली गई है? सी ट्वेल्व का एक बटे बारहवें भाग को एक एटॉमिक मास माना।
हाइड्रोजन का एटॉमिक मास निकालने के जैसे देखा सी ट्वेल्व के एक बटे बारहवें भाग से एक गुना भारी था। इसी प्रकार नाइट्रोजन सी ट्वेल्व के एक बटे बारहवें भाग से चौदह गुना भारी था, इसका परमाणु भार चौदह आ गया। अतः हम संक्षेप में कह सकते हैं <clears throat> कोई भी तत्व सी ट्वेल्व के एक बटे बारहवें भाग से जितने टाइम हैवियर होगा, जितने गुना भारी होगा, वह उसका परमाणु भार या परमाणु द्रव्यमान होगा। यदि हम इस परमाणु भार को ग्राम में व्यक्त कर दें तो उसे हम ग्राम परमाणु भार कहेंगे। परमाणु भार को <clears throat> ग्राम में व्यक्त करने पर हम जो इकाई प्राप्त होती है, जो राशि प्राप्त होती है, उस राशि को हम ग्राम परमाणु भार कहते हैं। आशा है परमाणु भार के संबंध में जो परिभाषाएं वो हमें समझ में आ रही हैं। परमाणु भार क्या है? किसी तत्व का परमाणु भार वह संख्या होती है जो सी ट्वेल्व का एक बटे बारहवें भाग से जितने गुना भारी होता है। अर्थात कोई तत्व सी ट्वेल्व के एक बटे बारहवें भाग से जितने गुना भारी होगा वह राशि उस तत्व का परमाणु भार कहलाएगी। ठीक इसी प्रकार हम अणुभार भी ज्ञात कर सकते थे। जैसे परमाणु भार के लिए यूनिट ली गई थी सी ट्वेल्व का एक बटे बारहवां भाग, ठीक उसी प्रकार अणुभार के लिए भी यूनिट ली गई है। कोई भी अणु कार्बन बारह के एक बटे बारहवें भाग से जितने गुना भारी होगा वह उस अणु का अणुभार कहलाएगा। यदि इस अणुभार को ग्राम में व्यक्त करेंगे तो उसे हम ग्राम अणुभार कहेंगे। ग्राम में अणुभार, ग्राम में अणुभार व्यक्त करने को हम ग्राम अणुभार कहेंगे। इसके कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन है वो मैं आपको करा रहा हूं। प्रश्न दिया है क्लोरीन के दो समस्थानिक, Cl के दो समस्थानिक सी एल पैंतीस व सी एल सैंतीस प्रकृति में भारानुसार तीन अनुपात एक में पाए जाते हैं। इनका औसत परमाणु भार ज्ञात कीजिए। इनका औसत परमाणु भार ज्ञात कीजिए। औसत परमाणु भार ज्ञात करने के लिए हम उनका भार लिखेंगे और जितनी मात्रा में वो पाए जाते हैं वो लिखेंगे। जैसे हम कहें Cl का औसत परमाणु भार बराबर Cl पैंतीस तीन भाग में पाया जाता था तो तीन का पैंतीस में गुणा कर दिया। Cl सैंतीस एक भाग में पाया जा रहा था उसका उसमें गुणा कर दिया। पैंतीस और <clears throat> सैंतीस और चूंकि कुल मिला के चार भाग थे तो चार लिख दिया। जब इनको जोड़ा एक सौ पांच धन सैंतीस बटे चार, आंसर आया एक सौ बयालीस बटे चार, उत्तर हुआ पैंतीस दशमलव पांच ए एम यू। प्रश्न हो गया था Cl के दो समस्थानिक Cl पैंतीस और Cl सैंतीस प्रकृति में इस अनुपात में पाए जाते हैं, इनका औसत परमाणु भार क्या हुआ, हम औसत परमाणु भार इसे निकाल सकते हैं। <clears throat> इसी प्रकार प्रश्न आता है ग्लूकोज परमाणु भार दिया, अणुभार दिया है C six H twelve O six का अणुभार ज्ञात कीजिए। कार्बन का परमाणु भार बारह दिया है, हाइड्रोजन का परमाणु भार एक दिया है और ऑक्सीजन का परमाणु भार सोलह दे रखा है। हम जानते हैं कोई भी अणु परमाणुओं से मिलकर बनता है और उस अणु का भार भी उसमें उपस्थित सभी परमाणुओं के भारों के योग के बराबर होता है। अर्थात यदि हमें C six H twelve O six का अणुभार निकालना है तो इसके लिए हमें छह कार्बन, बारह हाइड्रोजन एवं छह ऑक्सीजन परमाणुओं के भार को जोड़ना पड़ेगा। अर्थात छह ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन का परमाणु भार सोलह होता है। पहले कार्बन ले लें, एक कार्बन का परमाणु भार बारह होता है, बारह हाइड्रोजन इसका परमाणु भार एक होता है और छह ऑक्सीजन इसका परमाणु भार सोलह होता है। ये बहत्तर हुआ, इसका आंसर बारह आया, इसका आंसर छियानवे आया। जोड़ने पर एक सौ अस्सी ए एम यू आया, एटॉमिक मास यूनिट। यदि हम इसको ग्राम में लिख देंगे तो यह ग्राम अणुभार हो जाएगा। <clears throat> बच्चों, मैं आशा करता हूं आज का यह टॉपिक, जिसमें हमने पहले परमाणु की संबंध में डाल्टन का सिद्धांत बताया, डाल्टन के सिद्धांत के दोषों को इंगित किया और नवीन अवधारणाओं में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की खोज, समस्थानिक समभारिक के बारे में जानकारी की हमने, तथा अध्याय के अंत में परमाणु भार एवं अणुभार के संबंध में नई नई जानकारियां प्रदान की हैं। अपने अगले टॉपिक में परमाणु भार और अणुभार से संबंधित जो आंकिक प्रश्न आपकी परीक्षाओं में आते हैं उनसे संबंधित बात करेंगे। मैं आशा करता हूं हमारे सभी बच्चे स्वस्थ स्वस्थ रहेंगे एवं कोरोना के संक्रमण से बचने के लिए भरपूर प्रयास करेंगे। Thank you.